Hello everyone, welcome back to my channel. Friends, आज मैं आपके साथ soya Manchurian की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जिसे बनाना बहुत ही ज़्यादा इजी है और बच्चे हो या बड़े सभी को बहुत पसंद आती है। मार्केट से आप यही दो सौ रुपये प्लेट लेकर आएंगे और घर में हम बीस रुपये में ही पूरे परिवार के लिए इसे बनाकर रेडी कर लेंगे। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने लिया है ये 250 ग्राम सोया चंक्स और इसे एक बड़े पतीले में डालकर इसमें पानी भर देंगे। पानी इतना डालना है जिसमें सोया चंक्स अच्छे से डिप हो जाए। और यहाँ पर इसे गैस पर मैंने चढ़ा दिया है और इसमें हाफ टेबल स्पून नमक डालकर इसमें बॉईल आने तक का वेट करेंगे। और इसी के साथ इसके लिए कुछ वेजेस कट कर लेते हैं। सब्जियों में यहाँ पर मैंने शिमला मिर्च और प्याज को इस तरीके से डाइसिस में कट कर लिया है। लहसुन, अदरक, हरी मिर्च को बारीक बारीक चॉप कर लिया है। और ये देखिए सोया चंक्स भी उबल गया है, तो इसे हम इसमें से निकाल कर ठंडे पानी में डाल देंगे, जिससे इसकी कुकिंग प्रोसेस रुक जाए। इसे बहुत ज़्यादा उबालना नहीं होता है, एक से डेढ़ मिनट में ये हो जाता है। और डायरेक्ट इसे ठंडे पानी में डाल देंगे तो ये ठंडा भी हो जाएगा और इसकी कुकिंग प्रोसेस भी रुक जाएगी। ये देखिए ये ठंडा हो गया है, तो इसमें जितना भी पानी है हाथों से अच्छे से दबाते हुए सारा पानी हमें इसका निकाल देना है। थोड़ा सा प्रेशर लगा के इसका जितना भी पानी है उसे हम निकाल देंगे और इसे दूसरे बाउल में डालते जाएंगे। यहाँ पर फ्रेंड्स मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, आपको अगर वीडियो अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। आपके एक लाइक से मुझे मोटिवेशन मिलता है कि मैं नेक्स्ट टाइम इससे भी अच्छी वीडियो बनाने की कोशिश करूँ। और यहाँ पर मैंने सारे सोया चंक्स से पानी को निकाल दिया है और इसमें ऐड किया है दो से तीन टेबलस्पून मैदा। इसी के साथ ऐड करेंगे वन टेबलस्पून जिंजर गार्लिक का पेस्ट और साथ ही डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। नमक डालकर हमें इन सभी को अच्छे से मिक्स कर देना है। ऊपर नीचे करते हुए अच्छे से मिक्स कर ले ताकि सोया चंक्स पे एक कोटिंग आ जाए। ये देखिए, क्योंकि सोया चंक्स भीगे हुए हैं तो ये बहुत ही आराम से मिक्स हो जाता है। हल्के हाथों से आप मिक्स कर दें। सोया चंक्स हमारा बहुत ही अच्छे से कोट हो गया है। और साथ ही यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई में ऑयल को अच्छे से गर्म कर लिया है और गैस की फ्लेम हमें हाई ही रखनी है। हाई फ्लेम पर हमें सोया चंक्स को डालकर फ्राई करना है। आप डालकर एकदम से ना चलाएं, थोड़ी देर बाद ये अपने आप ही अलग-अलग हो जाते हैं। और गैस की फ्लेम को हाई ही रखना है। हाई फ्लेम पर हम इसे फ्राई करेंगे तो बिल्कुल भी ये ऑयल ऑब्जर्व नहीं करते। एक से डेढ़ मिनट में ये बहुत ही जल्दी फ्राई हो जाते हैं और पूरे सोया चंक्स को लाइट ब्राउन होने तक हमें फ्राई कर लेना है। ये देखिए सारे सोया चंक्स यहाँ पर मैंने फ्राई कर लिया है। फिर से मैंने गैस पर एक पैन रखा है। पैन में एक बड़ा चम्मच तेल गरम करेंगे। इसमें डालेंगे बारीक कटी हुई अदरक, लहसुन और हरी मिर्च। अदरक, लहसुन का हरी मिर्च को हमें ब्राउन होने तक भूनना है। इसमें आप लहसुन की क्वांटिटी अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन लहसुन की क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा ही रखें तो बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। और इसी के साथ डाइस किए हुए जो शिमला मिर्च और प्याज है उसे भी डाल दिया है और इसे हमें थोड़ा सा भून लेना है और इसी के साथ हम यहाँ पर सॉसेज ऐड करेंगे। सबसे पहले यहाँ मैंने ग्रीन चिली सॉस ऐड किया है, इसी के साथ one tablespoon soya sauce add किया है। ये सॉसेज आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। साथ ही मैं थोड़ी सी रेड चिली सॉस ऐड कर रही हूँ और इसी के साथ थोड़ा सा ऐड करेंगे टमाटो केचप। और इन सभी सॉसेस के साथ भी हमें थोड़ा सा इसे कुक कर लेना है और गैस की फ्लेम को हमें मीडियम टू हाई ही रखना है। प्याज और कैप्सिकम थोड़ी सी कुक हो जाए तो इसमें हम ऐड करेंगे पानी। पानी आप एक से डेढ़ गिलास तक ऐड कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ पर मैंने एक गिलास के जितना पानी डाल दिया है। इसमें एक उबाल आने देंगे। साइड बाय साइड मैंने यहाँ पर दो चम्मच कॉर्नफ्लावर को थोड़े से पानी के साथ घोल लिया है और इसमें उबाल आते ही थोड़ा थोड़ा करके कॉर्नफ्लावर ऐड कर देंगे और इसे हमें मिक्स करना है। कॉर्नफ्लावर डालते ही देखिए ये थिक होने लग जाती है और जैसे ही ये थिक हो जाए थोड़ी ऐड कर देंगे सोया चंक्स। सोया चंक्स डालकर हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। फ्रेंड्स, इस स्टेज पर ये बहुत जल्दी ड्राई होने लग जाती है। अगर आप इसे स्टार्टर में ले रहे हैं, बिल्कुल ड्राई बनाना चाहते हैं, तो आप इसे थोड़ा सा और सुखा लें और इसे बिल्कुल ड्राई बना लें। इसकी फ्लेम को ऑफ कर देंगे और ऐड करेंगे थोड़ा सा हरा धनिया। वैसे इसमें हरा प्याज जाता है, लेकिन इस सीज़न में हरा प्याज तो मिलेगा नहीं, तो इसलिए हमने ऐड किया है हरा धनिया। इससे भी बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है और हमारा बहुत ही टेस्टी soya Manchurian बनकर तैयार है। Like, share and subscribe. Thanks for watching. Bye bye.